हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT education में। दोस्तों आज है 17 अप्रैल और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 17 अप्रैल 2024 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। लेकिन उससे पहले आप सभी को दोस्तों रामनवमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और मैं तो मंदिर हो आया हूँ, राम मंदिर के दर्शन हो गए, सौभाग्य प्राप्त हुआ पिछले महीने। आप लोग भी पहली फुर्सत में जब भी टाइम मिले आप जरूर जाइए। हाँ, आज और कल में मत जाइएगा, भीड़ बहुत ज्यादा है। इसके बाद जब भी मौका मिले कोशिश करिएगा अपने परिवार वालों को लेकर के जाइए, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग लास्ट डे के रिवीजन से। कल हम लोगों ने पढ़ा था प्रत्येक वर्ष 14 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो 14 अप्रैल को अंबेडकर जयंती और विश्व क्वांटम दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा अमेरिका जो है ये जापान के साथ मिलकर के अंतरिक्ष मिशन जो लॉन्च करेगा चंद्रमा के लिए, चंद्र मिशन, उसमें जापानी यात्रियों को शामिल करेगा, दो जापानी यात्री। इसके अलावा अनिरुद्ध बोस राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी के निदेशक नियुक्त किए गए हैं और the law and spirituality नाम की पुस्तक लिखी गई है प्रोफेसर रमन मित्तल और सीमा सिंह के द्वारा। ईरान ने इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला किया, इस पर हम लोगों ने कल चर्चा की थी। पीएम मोदी news वीक मैगजीन के कवर पेज पर आए हैं। यह इस कवर पेज पर आने वाले ये दूसरे मात्र भारतीय प्रधानमंत्री हैं इंदिरा गांधी जी के बाद। अमेरिका, जापान और फिलीपींस की पहली त्रिपक्षीय बैठक की मेजबानी अमेरिका ने की। इसके अलावा केंद्र सरकार ने वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए कोयला उत्पादन का लक्ष्य रखा है 17 करोड़ टन या 170 मिलियन टन। यूके ने पाकिस्तान को यात्रा के लिए बहुत खतरनाक देशों की लिस्ट में शामिल कर लिया है। और नेशनल हाउसिंग बैंक के नए प्रबंध निदेशक बन गए हैं संजय शुक्ला। ये टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चंस थे Current Affairs के कल की वीडियो से। इसका आपने किया है एक मिनट में रिवीजन। अब बात करेंगे हम लोग आज की Current Affairs की, लेकिन उससे पहले इसकी क्विज और पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप MJT ऐप डाउनलोड कीजिए। क्विजेज में कुछ दिक्कतें आ रही थी, कुछ इश्यूज आ रहे थे कभी-कभी, मतलब जो टीम द्वारा डाला जाता था क्विज, कई कई बार उसमें गलतियां मिल जाती थी। लेकिन अब हम लोगों ने इसका एक सॉल्यूशन ढूंढ लिया है। एक टू स्टेप समझ लो वेरिफिकेशन मोड इसमें शुरू कर दिया गया है। तो टू स्टेप वेरिफिकेशन के थ्रू होकर के गुजरेगा तो अब यहाँ पर क्विज में गलतियां आपको प्रोबेबली 99.99% ना मिले। फिर भी कभी हो जाती है मानवीय चूक तो उसके लिए माफ कीजिएगा, लेकिन वो आप लोग के कमेंट करने या किसी न किसी स्टूडेंट द्वारा बता दिया जाता है तो सुधार कर दिया जाता है। तो यानी कि अब से क्विज जो आएगी वो आपको प्योर और बिल्कुल 100% शुद्धता के साथ आएगी, ठीक है ना। चलिए, और ये काफी लंबे समय से शिकायत रहती थी आप लोगों की भी और गलतियां मिलती थी, तो जो टीम द्वारा हो जाता था बाय मिस्टेक, ह्यूमन मिस्टेक, उसको हम लोगों ने टू स्टेप वेरिफिकेशन मोड पर कर दिया है। तो अब ये चीजें नहीं देखने को मिलेगी। पहला क्वेश्चन आपके सामने आज है, प्रत्येक वर्ष भारतीय रेलवे दिवस कब मनाया जाता है?
तो भारतीय रेलवे दिवस जो, जो है दोस्तों ये 16 अप्रैल को मनाया जाता है। 16 अप्रैल को दोस्तों अठारह को भारत में पहली बार ट्रेन चली थी। इसी दिन को याद करते हुए हम लोग रेलवे दिवस मनाते हैं 16 अप्रैल को, ठीक है ना। और ये 10 अप्रैल से 16 अप्रैल तक का जो सप्ताह होता है इसे रेलवे सप्ताह के रूप में भी सेलिब्रेट किया जाता है। रेलवे सेना के बाद सेना और रेलवे जो है ये भारत में टॉप एम्प्लॉयर भी हैं। तो सेना के बाद रेलवे जो है ये सबसे बड़ा एम्प्लॉयर है। अब इन दोनों में ऊपर नीचे होता रहता है, अब इसको लेकर के वो मत करना। रेलवे का जाल आप जानते हो पूरे देश में फैला हुआ है। इंडियन रेलवे के इतिहास के बारे में कुछ चीजों पर हम लोग नजर डालें, खास करके रेलवे एग्जाम्स लगे हुए हैं तो आप सभी रेलवे विद्यार्थियों के लिए ये इतना तो जानकारी बिल्कुल रटा होना चाहिए। भारत में रेलवे की शुरुआत 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को हुई। पहली बार ट्रेन जो है ये मुंबई से थाने के बीच में चली थी 34 किलोमीटर की दूरी पर। नाम था इस ट्रेन का ब्लैक ब्यूटी, ये नाम आपसे पूछा जाएगा। भारत के गवर्नर उस टाइम पर थे लॉर्ड डलहौजी और भारतीय रेलवे एक्ट 1890 में लाया गया। फिर भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना 1905 में हुई लॉर्ड कर्जन के टाइम पर। इसके अलावा पहली बार इलेक्ट्रिसिटी से ट्रेन चली 1925 में। इसके अलावा मेट्रो ट्रेन की एक अपग्रेडेड ट्रेन मॉडल की शुरुआत हो गई उन्नीस सौ चौरासी में। मेट्रो रेलवे आप जानते हो कोलकाता मेट्रो के रूप में पहली बार शुरुआत हुई थी। वंदे भारत एक्सप्रेस एक सेमी हाई स्पीड ट्रेन की एक नया मॉडल के ट्रेन की शुरुआत हुई वंदे भारत एक्सप्रेस के नाम से। हालांकि नाम इसका ट्रेन 18 था शुरुआत में, ये 2018 में शुरू किया गया। अब एक और ट्रेन का नया मॉडल आने जा रहा है और वो होगा बुलेट ट्रेन। तो ये ट्रेन का समझ लो उस कोयले वाली ट्रेन से आज बुलेट ट्रेन की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। तो ये आ, हमारे ट्रेन के इतिहास को भी दर्शाता है और इंडिया के भी इतिहास को दर्शाता है। फिलहाल आगे अगर बढ़ें अगले क्वेश्चन की तरफ, रेल मंत्री तो आप जानते हो रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी हैं और भारतीय रेलवे बोर्ड की अभी पहली महिला अध्यक्ष नियुक्त की गए हैं जया वर्मा सिन्हा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है याद रखना, क्योंकि 118 साल के इतिहास में आप देखो पहली बार जाकर के कोई महिला रेलवे नियुक्त की जा रही है, महिला रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष नियुक्त की जा रही है। 1905 में रेलवे बोर्ड का स्थापना हुआ था, उसके बाद से 2024 में 118 साल का गैप होता है और अब पहली बार महिला को किसी को नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन, किस आईपीएल टीम ने टी ट्वेंटी में सबसे ज्यादा रिकॉर्ड स्कोर खड़ा करने का रिकॉर्ड बनाया? तो दोस्तों सनराइजर्स हैदराबाद ने एक नया रिकॉर्ड बना दिया है। सनराइजर्स हैदराबाद ने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा है। इन्होंने पिछली बार दो सौ सतहत्तर रन का रिकॉर्ड बनाया था 20 ओवर में, इस बार अपना ही रिकॉर्ड तोड़ते हुए दो सौ सतासी रनों का इन्होंने रिकॉर्ड बना दिया है। दो सौ सतासी रन बना दिए भैया टी ट्वेंटी में, ठीक है ना, 20 ओवर के फॉर्मेट में। और किसको हराए हैं? रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को। इस इनिंग में ट्रेविस हेड ने शतक मारा था। इसमें 22 छक्के किसी एक पारी में लगे हों, ये भी एक नया रिकॉर्ड बना।
दोनों पारी का मिलाकर के हालांकि अड़तीस छक्कों के रिकॉर्ड की पिछले रिकॉर्ड की बराबरी की उन्होंने, कि कुल मिलाकर के मतलब कि इस मैच में कितने छक्के लगे, तो टोटल तो मैच में अड़तीस छक्के लगे, लेकिन एक पारी में सर्वाधिक छक्के लगने का रिकॉर्ड जो है वो बाईस छक्कों का था। ये इसी मैच में बना है, नया रिकॉर्ड है किसी एक पारी में एक टीम द्वारा। ठीक है, तो बाकी आईपीएल चल रहा है, तरह तरह के फैक्ट्स आते रहते हैं, मैं आपको अवगत कराता रहता हूं। एंड में आपको इसकी एक डेडिकेटेड वीडियो दूंगा। इंडियन प्रीमियर लीग का सत्रहवां संस्करण है, टाटा इसका स्पॉन्सर है टाइटल। अगला, हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया? तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? वही पुराने वाले। कौन? क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। ये वही है जो आई थी जब जी ट्वेंटी मीटिंग हुई थी, तो इनका डांस आपने देखा था ना, ये नाच रही थी। क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, इनको एक बार फिर से नियुक्त कर दिया गया है, मतलब अगले पांच साल के लिए फिर से नियुक्त कर दी गई हैं। ये क्रिस्टलिना जॉर्जीवा हैं, दो हज़ार उन्नीस में पहली बार नियुक्त हुई थी और अभी इनका कार्यकाल एक और मिल गया है। एक अक्टूबर 2024 से नया कार्यकाल शुरू होगा और अगले पांच वर्षों तक चलेगा। तो नियुक्ति इनकी हो चुकी है। ठीक है जी। अच्छा, ये कहाँ की हैं? तो ये बुल्गारिया की हैं। अच्छा, मुझे याद आ रहा है, जब पिछला बार वाला जो यूपीपी का एग्जाम हुआ था, ये वाला नहीं जो लीक हुआ है, इसके पहले वाला जो यूपीपी का एग्जाम था उसमें आ, कई शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछे गए थे कि कौन से संगठन का, अंतर्राष्ट्रीय संगठन का अध्यक्ष किस देश का है। तो ये भी ध्यान रखते चलिएगा कौन किस देश से है, ठीक है ना। जैसे ये बुल्गारिया की है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। अच्छा, इंटरनेशनल मॉनेटरी कोष जो है, फंड जो है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंतालीस में हुई थी, वाशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर है। इसकी डिप्टी में एमडी, जो फर्स्ट डिप्टी एमडी है वो है गीता गोपीनाथ जी। ये पूर्व मुख्य अर्थशास्त्री रह चुकी हैं और इनसे अगर आपको याद हो फैक्ट, तो जो आईएमएफ के जो हॉल ऑफ फेम का जो वॉल बनी थी उस वॉल पर भी ये शामिल होने वाली पहली भारतीय बनी थी। ये भारतीय हैं वैसे। मुख्य अर्थशास्त्री कौन है? पियरे ओलिवर गोरेंचस, ठीक है, ये चीफ इकोनॉमिस्ट हैं। एक सौ नब्बे सदस्य देश हैं इसमें आईएमएफ में। अगला, ये प्रमुख नियुक्तियां हैं, रिवीजन कर लेते हैं आज। संजय शुक्ला को नेशनल हाउसिंग बैंक का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है। अनुराग ठाकुर को सीबीआई में संयुक्त निदेशक नियुक्त किया गया है। Tarun Bajaj US India strategic and partnership forum के प्रमुख बने हैं। हरेंद्र सिंह को राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम का कोच नियुक्त किया गया है। जसराज सनमुगन ये एयर इंडिया द्वारा वैश्विक हवाई अड्डे संचालन का प्रमुख नियुक्त किए गए हैं। मनोज पांडा वित्त आयोग के सदस्य बने हैं। श्रीनिवास पल्लिया विप्रो के नए सीईओ बने हैं और लव कुमार को एसपीजी में नया महानिरीक्षक नियुक्त किया गया है। ये प्रमुख नियुक्तियां हैं लास्ट कुछ दिनों की। हाल ही में किस प्रसिद्ध लेखक ने knife harrowing tale of resilience and fight for the free speech नाम की पुस्तक लिखी?
इस पुस्तक को लिखा है दोस्तों सलमान रुश्दी ने। इस पुस्तक के बारे में बस इतना ही जान लीजिए, ये उन्होंने अपने ही ऊपर घटित हुई एक घटना का इसमें जिक्र किया है, जो घटना पूरी दुनिया भर में चर्चा का विषय बनी थी। मैंने भी शायद इस पर एक वीडियो आपको दी थी और 2021 या 22 चल रहा था जब वो पुरानी वाली ऑफिस थी, वहां पर मुझे याद आ रहा है कि जब इस पर इनके ऊपर वीडियो बनाया गया था, ये एक्चुअल में एक भाषण दे रहे थे, स्पीच दे रहे थे, वहां पर इन पर चाकू से हमला हुआ था और उसी हमले में इनकी एक आंख चली गई थी। तो उसी संस्मरण को इन्होंने इस पुस्तक में पिरोया हुआ है। देखिए नाइफ इसका नाम भी है क्योंकि चाकू से हमला हुआ था, तो नाइफ नाम की पुस्तक इनकी है, ठीक है ना। तो ये पुस्तक इंपॉर्टेंट है। एक तो सलमान रुश्दी जो है ये अपने आप में ही सबसे इंपॉर्टेंट है, बहुत बड़े लेखक हैं, और दूसरा इनकी नई पुस्तक जो आई हुई है ये इन पर हुए अटैक पर आधारित है, तो इसलिए ये और इम्पोर्टेंट हो जाती है। तो फिलहाल इन्होंने लॉन्च करने की घोषणा जारी कर दी है। पुस्तक का पूरा नाम जो है वो है knife a harrowing tale of resilience and the fight for the free speech. तो ये पुस्तक 2022 में देखिए इन पर अटैक हुआ था कार्यक्रम में, तो ये इसका इन्होंने वर्णन किया है। पिछले दिनों में कौन-कौन सी पुस्तक आई हैं, जैसे the law and spirituality, ये प्रोफेसर रमन मित्तल और डॉक्टर सीमा सिंह ने लिखा है। I can coach Siddharth Rajshekhar ने लिखा। The idea of democracy Sam Pitroda ने लिखा। From a car shed to the corner room beyond ये एस रमन ने लिखा। The conspiracy Gotabaya Rajapaksa, basic structure and republic P S Sreedharan Pillai और doubling in diplomacy professor S D Muni ने लिखा। ये कल मैं रिवीजन आपका करवाया था, आज फिर से रिवीजन कर लीजिए। माइंड को अपने बार-बार रिकॉल करते रहिए, चीजें याद हो जाएंगी। आगे, हाल ही में स्पेस इंडिया ने किसे अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? तो स्पेस इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर दोस्तों नियुक्त किए गए हैं संजना सांघी। संजना सांघी ये स्पेस इंडिया को प्रमोट करेंगे। संजना सांघी आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, ये हैं संजना सांघी, ठीक है ना। तो ये स्पेस इंडिया को प्रमोट करेंगी। स्पेस इंडिया बेसिकली एक कंपनी है या कहें कि एक, एक संस्था है जो इसरो के अंतर्गत काम करती है। इसरो के द्वारा रजिस्टर्ड स्पेस ट्यूटर है। मतलब ये है तो प्राइवेट, लेकिन ये स्पेस टेक्नोलॉजी को सिखाती है, पढ़ाती है, इसरो से रजिस्टर्ड है। तो स्पेस टेक्नोलॉजी में लोगों को आकर्षित करने के लिए, जो स्टूडेंट्स हैं उनको के मतलब कोचिंग करने के लिए, ट्यूटर, ट्यूशन देने के लिए ये होता है। तो इसरो की कहीं ना कहीं मदद ही हो रही है। मैंने आपको इसरो का स्टार्ट कार्यक्रम भी बताया था, जिसके तहत इसरो अंतरिक्ष विज्ञान पर ट्रेनिंग देता है, जिससे उद्देश्य यही है कि जो युवा हैं, जो छात्र हैं, वो स्पेस साइंस के बारे में ज्यादा से ज्यादा जाने और आगे चल करके इसरो को अच्छे अच्छे साइंटिस्ट भी मिल सके। तो lady Shri Ram college Delhi university की ये गोल्ड मेडलिस्ट भी रही हैं। इसके अलावा युवा बॉलीवुड स्टार हैं, यूएनडीपी की यूथ चैंपियन भी हैं। तो इनके इन सभी उपलब्धियां और, अ, ख्यातियों को देखते हुए इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है संजना सांघी को, ठीक है।
डेढ़ मिलियन से अधिक छात्रों को ये जो स्पेस इंडिया है इसने प्रेरित भी किया है। इसके को फाउंडर हैं शालिनी बहम्मा और प्रबंध निदेशक हैं शिवम गुप्ता और मितुल जैन। 2001 में स्थापित हुई। श्री राम नवमी ऑफर का दोस्तों आज आखिरी दिन भी है। टेक्स्ट बुक पास प्रो लेने का मात्र तीन सौ इक्यावन रुपए में। अगर आपने अभी तक नहीं लिया है टेक्स्ट बुक पास प्रो तो फटाफट से ले लिया आज, क्योंकि आज के बाद ऑफर एंड हो जाएगा। तीन सौ इक्यावन में है और MJT कूपन कोड यूज करने पर बारह परसेंट का और डिस्काउंट मिलेगा। किसी भी एग्जाम के आप मॉक टेस्ट सॉल्व कर सकते हो, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस वगैरह भी सॉल्व कर सकते हो और सिलेक्शन पाने पर आपको फुल रिफंड भी किया जाएगा अगर आप टेक्स्ट बुक पास प्रो लिए हुए हो तो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर के आप जरूर लें। अगला, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ टैक्स चोरी से बचने के लिए नए कर संशोधन प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए? तो दोस्तों अभी हाल ही में भारत ने टैक्स चोरी से बचने के लिए, भारत टैक्स चोरी से नहीं बचना चाह रहा है, भारत और मॉरिशस इन दोनों ने एक समझौता किया है कि जो नागरिक टैक्स चोरी से बचने के लिए इधर उधर हेरफेर करते हैं उन पर कुछ प्रोटोकॉल्स हैं, उन पर हस्ताक्षर किया जाए। जैसे मैं आपको बताऊं, बहुत सारे जो होते हैं ना, जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं, जो कहते हैं कि फेक कंपनी या सेल कंपनी बना लेती है। वो सेल कंपनियां कैसे बनाती हैं? वो क्या करती हैं कि इंडिया में वो कंपनी है, लेकिन जा करके वो मालदीव में या सिंगापुर में या मॉरिशस में, इन सभी देशों में जा जा करके अपनी कंपनी को रजिस्टर कर लेती हैं या किसी छोटे मोटे नाम से दूसरे दूसरे को कंपनियों को बना लेते हैं। फिर इन कंपनियों में ये किसी न किसी प्रकार से पैसे जो हैं इधर उधर घुमाते हैं और फिर इन कंपनियों के द्वारा इस कंपनी में इन्वेस्ट कराते हैं और फिर दिखाते हैं, देखो भाई हमारे यहाँ तो ये इन्वेस्टमेंट हुआ है, इतना इस कंपनी ने इन्वेस्ट किया है, इनको हमने ये प्रोडक्ट दिया है या फिर इनसे हमने व्यापार किया है जिस भी प्रकार से। तो ये सेल कंपनियां जो बनती हैं ये सब इसलिए किया जाता है जिससे टैक्स बचाया जा सके। और तो और बहुत सारे ऐसी कंपनियां हैं जो टैक्स बचाने के लिए अपने देश में ना रजिस्टर कर करके उस कंपनी को ही दूसरे देश में रजिस्टर करती हैं और वहां की ब्रांच इंडिया में डाल करके इंडिया में चलाती हैं। वहां पर एक किराए का रूम ले लिए और उस किराए के रूम को दिखा करके, क्योंकि वहां पर बहुत ज्यादा डॉक्यूमेंटेशन की जरूरत पड़ती नहीं है दूसरे देशों में किसी कंपनी किसी स्टार्टअप के लिए, तो वहां पर छोटे मोटे रूम लेकर के किराए पर उसको दिखा करके कि ये हमारा हेड ऑफिस है, ताला लगा करके और या फिर किसी एक एम्प्लॉय को बैठा करके और पूरा ब्रांच यहाँ डाल लिया और यहाँ बड़ी बड़ी कंपनी उसका बनाए हुए हैं, हेड ऑफिस उसका सिंगापुर या फिर मालदीव में है। तो ऐसी चीजें हो रही थी। तो इससे रोकने के लिए कुछ प्रोटोकॉल्स पर समझौता करने के लिए भारत सरकार ने मॉरिशस सरकार के साथ अभी एक नया अपग्रेडेशन किया है। मतलब पहले संधि थी, उसी संधि में कुछ और संशोधन किए गए हैं, उसी प्रोटोकॉल में कुछ और संशोधन किए गए हैं, ठीक है ना। ये अनुच्छेद 27 बी लाभ की पात्रता के तहत आता है और इसके इस संधि के दुरुपयोग से बचने के लिए ये किया गया है। कुछ ट्रीटी ऐसी होती हैं जिसके तहत जो छोटे मोटे देश होते हैं वो अट्रैक्ट करते हैं कि आओ हमारे यहाँ आप करो, इन्वेस्टमेंट करो, हम इतनी छूट देंगे, हम अपने यहाँ लैंड देंगे, हम अपने यहाँ ये सर्विस देंगे तुमको, आओ हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट करो। जैसे यूएई वगैरह है वो गोल्डन वीजा देता है, ठीक है ना। तो ऐसे बहुत सारे देश हैं वो अपने यहाँ अट्रैक्ट करने के लिए भी कुछ ऐसी चीजें करते हैं, तो उन पॉलिसियों का दुरुपयोग होने लगता है। तो ऐसी चीजों से बचने के लिए ऐसा किया गया है। I hope आपको ये बात समझ में आई होगी। मॉरिशस की अगर बात करें तो पोर्ट लुइस इसकी राजधानी होती है, प्रविंद जगन्नाथ इसके प्रधानमंत्री हैं और मुद्रा यहाँ की भी रुपी ही होती है। अगर आप मैप में देखोगे तो जैसे मैप में आपको अपना प्यारा भारत दिखेगा, यहाँ से नीचे अगर आओगे ना तो ये मेडागास्कर आपको दिखेगा। ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट है, मेडागास्कर यहाँ से टूटा हुआ है। मेडागास्कर के बगल में एक छोटा सा देश है मॉरिशस, ठीक है ना, ये दिखेगा भी नहीं। मॉरिशस यहाँ पर है, यहाँ पर सेशल्स है, यहाँ पर कहीं पर मालदीव है छोटा सा, उसके बाद ये लक्षद्वीप है, ठीक है ना। ये सब देश ऐसे हैं जिनको बहुत ज्यादा जूम करोगे मैप पर तभी दिखेगा। तो मॉरिशस यहीं पर है और मॉरिशस एक ऐसा देश है जहां पर समझ लो कि 90 से पंचानवे परसेंट भारतीय मूल के ही लोग रह रहे होते हैं। और मॉरिशस की मुद्रा मैंने बताया ही, मॉरिशस रूपी। अगला, सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली सिंग लूंग के इस्तीफे के बाद नए प्रधानमंत्री कौन बनेंगे? तो देखो सिंगापुर के वर्तमान में जो प्रधानमंत्री है ना ली सुंग लूंग, इन्होंने इस्तीफे की घोषणा कर दी है। ये इस्तीफा देंगे 15 मई को, और जब इस्तीफा दे देंगे कि तो उसके बाद इन्होंने अपना सक्सेसर भी अनाउंस कर दिया है। इनके बाद जो सक्सेसर होंगे वो वर्तमान में डिप्टी पीएम जो हैं, उप प्रधानमंत्री जो है, वही बनेंगे। वो कौन है? वो है लॉरेंस वोंग, ठीक है ना, लॉरेंस वोंग ये बनेंगे नए प्रधानमंत्री 15 मई के बाद सिंगापुर के। तो ये दोनों हैं, देख लो, एक तो ये बुढ़ऊ जी हो गए हैं, चचा हो गए हैं, तो ये अब रिटायरमेंट लेंगे और इनके बाद ये युवा व्यक्ति बनेंगे। पार्टी का नाम है इनकी people's action party. Singapore, Singapore की राजधानी दोस्तों ये सिंगापुर सिटी होती है, मुद्रा सिंगापुर डॉलर होता है। मैप शायद नहीं लिया गया है ना, कोई बात नहीं, मैं इसमें दिखा देता हूँ आपको कहाँ पर है। यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो यहीं पर आपको ये दिख जा रहा है, ये है आपका इंडोनेशिया, ठीक है ना, इंडोनेशिया द्वीप है ये। अब इंडोनेशिया द्वीप में इधर ही वाला ये पार्ट जो दिख रहा है ये आपका ऊपर वाला पड़ जाता है मलेशिया, ठीक है। यहाँ पर छोटा सा एक पॉइंट जैसा एक छोटा सा देश है, वो है सिंगापुर, ठीक है ना। ये छोटा सा, ये इंडोनेशिया है, ये मलेशिया है और यहाँ पर छोटा सा आपका सिंगापुर मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अगला, हाल ही में भारत पे ने किसे अपना नया सीईओ नियुक्त किया है? तो भारत पे ने अपना नया सीईओ नियुक्त किया है दोस्तों किसे? नलिन नेगी को। नलिन नेगी ये सीईओ होंगे। जब आए थे तो सीएफओ थे, यानी कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर थे, अब चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होंगे। भारत पे एक फिनटेक कंपनी है और जैसे फोन पे है आपका, गूगल पे है, वैसे ही भारत पे है। तो इसके सीईओ होंगे यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होंगे। 2022 में मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में ये नियुक्त हुए थे और उसके बाद सुहेल समीर जब से पद छोड़े हैं तब से ये बन गए हैं नए सीईओ। और भारत पे की स्थापना 2018 में हुई थी, बेंगलुरु में हेडक्वार्टर है। संस्थापक इसके अश्नीर ग्रोवर और शाश्वत नकरानी और भाविक कोलाडिया थे। चेयरमैन इसके रजनीश कुमार हैं जो एसबीआई के भी अध्यक्ष रह चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा प्रतिष्ठित South Asian person of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा South Asian person of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है दोस्तों अवंतिका वंदनपू को। अवंतिका वंदनपू ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा सम्मानित की गई हैं। ये एक प्रकार से एक्ट्रेस हैं, उभरती हुई एक्ट्रेस है, तो इनको इनके काम के लिए, इनकी प्रतिभा के लिए यहाँ पर सम्मानित किया गया है। 2024 में अभी एक कॉमेडी फिल्म आई थी, कॉमेडी आई थी मीन गर्ल्स। तो मीन गर्ल्स में इन्होंने करेन शेट्टी की भूमिका की थी और वो ये भूमिका देखकर ये जो हार्वर्ड वाले हैं काफी प्रसन्न हुए। कॉमेडी फिल्म थी भाई, तो इनको देखते हुए ये सम्मानित किए हुए हैं इनको। भारतीय अमेरिकी अभिनेत्री हैं ये। अगला, राष्ट्रीय महिला कैरम चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता? नेशनल विमेन कैरम चैंपियनशिप, इसको जीत लिया है दोस्तों रश्मि कुमारी ने। रश्मि कुमारी आपको यहाँ पर दिख रही हैं। खास बात यह है कि ओएनजीसी कंपनी जो आपने सुना है ना, oil and natural gas corporation India limited, जो कि महारत्न कंपनी है, उसमें ये मैनेजिंग पोस्ट पर हैं, मैनेजर हैं ये, और मुख्य प्रबंधक हैं ये, चीफ मैनेजर हैं किसी विभाग की। उसके बावजूद ये देखिए कैरम बोर्ड की राष्ट्रीय चैंपियन बन गई हैं। ये इनकी प्रतिभा है। और महिलाओं के फाइनल में इन्होंने फाइनल में हराया है के नागा ज्योति को। बारहवां इस बार का राष्ट्रीय कैरम चैंपियनशिप का ये आयोजन था। ये तीन बार की विश्व चैंपियन भी रह चुकी हैं, हालांकि ये राष्ट्रीय कैरम चैंपियनशिप था। ये तो महिलाओं वाली बात रही। पुरुषों वाले में बात करें तो पुरुषों में मौजूदा मौजूदा चैंपियन है के श्रीनिवास और इन्होंने फिर से जीत लिया है। मतलब ये मौजूदा चैंपियन थे ही, पिछली बार जीते ही थे, इस बार भी इन्होंने जीत लिया है और फाइनल में इन्होंने हराया है एस आदित्य को। क्लियर है? तो ये थे तो साथियों आज के दिन के टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना। आप लोग आजकल लाइक और शेयर नहीं कर रहे हो, पता नहीं क्यों। चलिए अब लास्ट डे का क्वेश्चन देखते हैं। जलियांवाला बाग हत्याकांड किस एक्ट के विरोध प्रदर्शन के दौरान हुआ था? तो रॉलेट एक्ट का विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, इस वजह से हुआ था 1919 में 13 अप्रैल को। डिजिटल रूप से वितरित सेवाओं के निर्यातक के रूप में शीर्ष पर कौन है? तो शीर्ष पर दोस्तों डिजिटल निर्यातक के मामले में यूएसए, ठीक है ना। अच्छा, आज का क्वेश्चन ऑफ द डे इसमें नहीं दिया गया है, मैं ही ऐसे बोल दे रहा हूँ। दो क्वेश्चन ध्यान से सुनिए, इनका आपको आंसर करना है। पहला क्वेश्चन क्या है कि इजराइल की मुद्रा क्या है? ध्यान से रहे, इजराइल की मुद्रा क्या है ये आपको आज बतानी है। दूसरा क्वेश्चन है ये है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया?
फिर से दोनों क्वेश्चन, इजराइल की मुद्रा क्या है और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया। दोनों क्वेश्चंस का आप लोग आंसर कीजिए, यही आपका क्वेश्चन ऑफ द डे है, आज लिखित रूप में नहीं अवेलेबल है, ठीक है ना। चलिए, ये बुक आप ऑर्डर करना चाहो तो कर सकते हो, टेलीग्राम पर अपनी पीडीएफ आती है तो वहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। थैंक यू सो मच, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।